एक ऐसा भूत जिसे आप भी देख सकते हैं, आखिर नूतन की रिसर्च को डायमंड ने कैसे बरबाद कर दिया, और एक ऐसा पेग्विन जो इन्शान जैसा दिमाग वाला है, जानने के लिए बने रहे हमारे साथ. अगर मैं आपसे कहूं तो आपको यकीन ही नहीं होगा कि आज से 4000 साल पहले गीजा के पिरामिट शीशे की तरह चमकते थे, क्योंकि इन्हें सफेद चून्हे पत्थर से कवक किया गया था, पिरामिट सूर्य की रोश्नी को रिफलेक्ट करते थे और इस्राइल के पहारों से भी दिखाई देते थे, नंबर 6, साइंस के अनुसार यदि हम अपने आपको कम रोश्नी वाली कमरे के शीशे में 10 मिनट से ज्यादा देखे तो हमारा दिमाग एक कैमिकल रियेक्शन की वजए से ब्लडी मैरी जैसे भूत को दिखा सकता है, लेकिन ये भूत असल में नहीं के बाद वो कुता गायब हो गया, कहीं नूतर ने उससे, अभी तक आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक जरूर से करें, नंबर 4, अब तक मांट एवरेस्ट पर हजारों लोग चद चुके हैं, और चांद पर कुल 12 लोग गये हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं समुतर के सबसे गहरे पॉइंट मेरियन ट्रेंच में सिर्फ दीन लोग यी जा पाए हैं, और वो लोग भी जिन्दा नहीं आ सकें, वेग्यानिकों का कहना है कि इस जगह पर इतना प्रेशर है, ये एक समान्या इंसान जाएगा तो इसका एक भी टुकड़ा नहीं मिलेगा 3. उत्तराखन के नैनिताल में काला धूंगी के जंगलों में दो पेड ऐसे हैं जिन्हें इंसानों की तरह गुदगुदी होती है, इस रहस्यमई पेड पर अगर कोई अपनी अंगुलिया रगरता है तो पेड की शाखाय और पत्तियां भी हिलने लगती है, मतलब 2. आपको जानने का मज़ा आएगा की किर्शीजिस्तान में शादी अजीब तरह से की जाती है, वहाँ पर दूलहा अपने दोस्तों के साथ मिलकर किसी भी लड़की को किड्नेप करता है और फिर उसे शादी करने के लिए मनाता है उसके बाद दूलहे के परिवार वाले लड़की के घर जाकर उनसे माफी मांगते है उनकी बेटी को अगवा करने के लिए और इसके साथ शादी हो जाता है जापान में लाला नाम का एक पालतू पैंगुइन है यह इतना होशियार है कि रोजाना बैग लेकर बजार जाता है और मचली खरीद कर लाता है और अगर इसे ज्यादा गर्मी लगती है तो यह लोगों का दरवाजा खटखटा देता है ताकि लोग उस पर थंड़ा पानी डाल दे